चाइना में गेंड बाज कुली प्यादव ने खुलासा किया है कि हैट्रिक गेंड से पहले विकेट की पर महेंदर सिंग धोनी ने उनसे क्या कहा था मैच के बाद कुल दी प्यादव ने कहा कि मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि माच है ट्रिक विकेट लूनगा शुरुआत में एक खासक शेतर में गैंद बाजी करने में मुझे दिक्कत हो रही थी लेकिन ये क्रिकेट का खिल है यहां कुछ भी हो सकता है पिछले माच में मेरे एक ही ओव में तीन चपके लगे उससे मैंने काफी कुछ सिखा इसके बाद कुल दीप यादव ने बताया कि मैं कहा गैंद बाजी करूँ तो उन्होंने कहा कि तुझे जैसा लगता है वो डाल ये मेरे लिए बहुत ही खास पल इस हेट्रिक ने खेल का रुख भारत की तरफ मोर दिया मैं काफी गौरवानवित महसूस कर रहा हूँ आपको बता दे दूसरे एक दिवसियर मुकाबले में कुल दीप यादव की शुरुआत अच्छी नहीं रही थी साथ ओवर तक उन्हें एक भी विकेट नहीं मिला था ग्लिम मैक्सवेल ने उनकी गिंदों पर शांदार चका जड़ा इसके बाद उनका छोर बाद लागया छोर बदलने के बाद कुल दीप यादव की गेंबाजी में अचानक पेना पुना गया उन्होंने एक योवर में मेथ्यू एड एश्टन एक र और पैट कमिंज को आउट कर अपनी हेट्रिक पूरी की ऑस्ट्रेलिया आई टीम एक तमय मजबूती से लक्षे की तरफ आगे बढ़ते दिख रही थी लेकिन कुल दीप यादव की बहतरीन हेट्रिक ने भारतिय टीम को माच में वापस ला भिया अंप में भारत में 50 रनों से माच जीता आपको बता दे एक दिवसिय क्रिकेट में कुल दीप यादव हेट्रिक लेने वाले तीसरे भारतिय गेंबाज है उनसे पहले चेतन शर्मा और कपिल बेव ये कारनामा कर चुके थे